नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आशा करती हूँ कि आप सब अपना ध्यान रख रहे होंगे। तो दोस्तों, न्यू मेकअप रिलीजेस के बारे में हम आज बात करेंगे और स्पेसिफिकली उन मेकअप प्रोडक्ट्स के बारे में हम बात करेंगे जिनको परचेज करने में मैं बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ। तो चलिए देखते हैं वो कौन से प्रोडक्ट्स हैं जिनमें मुझे किसी भी तरह का इंटरेस्ट नहीं है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं कलर पॉप कॉस्मेटिक्स से। कलर पॉप कॉस्मेटिक्स मेरा फेवरेट मेकअप ब्रांड है और उन्होंने रिलीज़ किया है you are golden eye shadow palette. ये thirty pan eye shadow palette है और इसका जो प्राइस है वो है थर्टी फोर डॉलर्स। तो मैं इस आई शेडो पैलेट को परचेज़ नहीं करने वाली हूँ। उसका सीधा सीधा कारण ये है कि ये एक न्यूट्रल पैलेट है और इसमें काफ़ी रेपिटेटिव शेड्स हैं, ऐसा मुझे इस पैलेट को देखकर लग रहा है। मैं फ़िलहाल कलर पॉप की वेबसाइट पर हूँ और ये पैलेट मुझे बिल्कुल भी अट्रैक्टिव नहीं लगा और मैंने तो ऑनलाइन स्वॉचेस भी देखे हैं। इस पैलेट को कंपेयर किया गया है Kathleen Lights x Colourpop Cosmetics के ड्रीम स्ट्रीट पैलेट के साथ और हाँ, काफ़ी शेड्स जो इस पैलेट में हैं वो उस पैलेट में भी हैं। तो ओवरऑल मुझे ये पैलेट बिल्कुल भी अट्रैक्टिव नहीं लगा। न्यूट्रल होने के साथ साथ काफ़ी रिपीटेटिव शेड्स हैं और इधर उधर ब्लू शेड्स इन्होंने डाल दिए हैं, तो मुझे कुछ खास लग नहीं रहा है ये पैलेट और मैं इसको परचेज़ बिल्कुल भी नहीं करने वाली हूँ। तो मैं ट्रेंड मूड वन के इंस्टाग्राम हैंडल पर हूँ और उनके इंस्टाग्राम हैंडल पर मेंशन किया हुआ है कि कलर पॉप ने three different eye shadow palettes release किए हैं और एक है इसमें से lust for dusk eye shadow palette twenty four dollars का, सिक्सटीन शेड्स हैं इसमें। High tide eye shadow palette fourteen dollars का है, नाइन शेड्स हैं इसमें। और इसके अलावा एक और आई शेडो पैलेट है जो कि फोर्टीन डॉलर्स का है, ये है fine feathered eye shadow palette. तो lust for dusk eye shadow palette जो है वो न्यूट्रल पैलेट है। High tide eye shadow palette जो है उसमें आपको pastel aquas to deep and sultry aquas and mattes and metallics ऐसे आई शेडोज मिल जाएंगे। और जो fine feathered eye shadow palette है उसमें आपको नाइन डिफरेंट शेड्स मिल जाएंगे, bold fuchsia and softer pinks with matte and metallic finishes. तो मुझे इन तीनों पैलेट्स में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है, ये मुझे अट्रैक्टिव भी नहीं लग रहे हैं और ऐसे शेड्स मेरे पास ऑलरेडी हैं। मैं इन पैलेट्स में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ क्योंकि ये मुझे किसी भी तरह से इंटरेस्टिंग नहीं लग रहे हैं, ना अट्रैक्टिव लग रहे हैं। और मे बी आप सेल पर इन पैलेट्स को ट्राई कर सकते हैं अगर आपने अभी तक कलर पॉप के आई शेडो पैलेट्स को ट्राई नहीं किया है और आपको ऐसी कलर स्टोरी अच्छी लग रही हो। मुझे कलर स्टोरी अच्छी लग रही है पर ऐसे शेड्स मेरे पास ऑलरेडी हैं तो मैं फिर इन पैलेट्स को क्यों परचेज करूँ, वाई टू वेस्ट मनी। इसलिए मैं इनमें से एक भी पैलेट परचेज नहीं करने वाली हूँ। अब हम बात करते हैं नार्स की। तो नार्स ने एक नया कलेक्शन रिलीज किया है जो कि है orgasm on the beach summer 2021 collection. इसमें आपको दो डिफरेंट प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे, orgasm on the beach cheek palette fifty nine dollars and jumbo orgasm blush forty dollars का। अगर आपने नार्स का नाम सुना है तो I am sure आपने ऑर्गेज्म ब्लश का भी नाम सुना होगा। ये शेड काफ़ी पॉपुलर है, बहुत सारे लोगों को ये ब्लश बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। मैंने इस ब्लश को अभी तक ट्राई नहीं किया है। बात करूँ इस ब्लश पैलेट की, तो ये ब्लश पैलेट मुझे ऑनलाइन देखने पर अट्रैक्टिव लग रहा था, पर जब मैंने इस ब्लश पैलेट को यूट्यूबर्स को यूज़ करते हुए देखा तो मुझे ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, अट्रैक्टिव नहीं लगा and I was really disappointed, क्योंकि जो पिक्चर्स हैं इस ब्लश पैलेट की इंस्टाग्राम पर वो काफ़ी अट्रैक्टिव लग रही थी और ये पैलेट मुझे पिगमेंटेड लग रहा था बहुत ही ज़्यादा, और ये भी लग रहा था मुझे कि ये सूटेबल होगा डीपर स्किन टोन्स के लिए। पर समहाउ जब मैंने यूट्यूबर्स को यूज़ करते हुए देखा ना, तो ये पैलेट का जो कलर स्टोरी है या शेड्स हैं वो मुझे लाइट लग रहे थे और ज़्यादा अच्छे नहीं लग रहे थे। तो ओवरऑल मुझे बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं रह गया इस पैलेट को परचेज़ करने में। और बात करूँ मैं जंबो ब्लश की, तो मैंने नार्स का जो ओरिजिनल ऑर्गेज्म ब्लश है वही मैंने परचेज़ नहीं किया अभी तक, ना ट्राई किया है। तो जंबो साइज़ खरीद के क्या करूँगी मैं, इसलिए मैं ओवरऑल इस कलेक्शन में से कुछ भी परचेज़ नहीं करने वाली हूँ। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं newly released makeup product by Natasha Denona. ये है for the cheeks the puff paint liquid blush serum by Natasha Denona, a silky liquid blush serum hybrid to achieve an easy soft natural flush of colour, tinted glow, soft and creamy, buildable, formulated with skincare infusion technology, $22 each, $56 bundle, three different shades इन्होंने मेंशन किए हुए हैं, टैन, डारिया, ब्लूम। और मई 26 को ये ब्लश जो है रिलीज़ हो गए हैं। तो नताशा डेनोना एज अ ब्रांड मुझे बहुत ही ज़्यादा प्राइसी लगता है। मेरे पास सिर्फ एक आई शेडो पैलेट है इस ब्रांड से और वो काफ़ी प्राइसी है। अच्छी क्वालिटी का तो है, पर ये सच आप झुटला नहीं सकते कि वो पैलेट बहुत ही ज़्यादा प्राइसी है। तो इस प्रोडक्ट की अगर मैं बात करूँ तो इस प्रोडक्ट का जो शेड रेंज है मुझे बिल्कुल भी अट्रैक्टिव नहीं लगा, इंटरेस्टिंग नहीं लगा, बहुत बेसिक है। और I know कि आजकल लिक्विड ब्लशेस का ट्रेंड चला हुआ है और मे बी आप इस प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड हों तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा कि आप इस प्रोडक्ट को परचेज़ करने वाले हैं या नहीं। अब हम बात करते हैं मॉर्फे टू ब्रांड की। तो मॉर्फे टू ने रिलीज़ कर दिया है क्वाड गोल्स मल्टी पैलेट्स। इन पैलेट्स को पहली बार देखकर मुझे लगा कि ये काजा के प्रोडक्ट्स हैं, पर जब मैंने इन्हें ध्यान से देखा तो मुझे पता चला कि ये मॉर्फे टू के न्यूली रिलीज्ड पैलेट्स हैं और इसमें आपको फाइव डिफरेंट वेरिएंट्स मिल जाएंगे और एक स्टैक जो है वो आपको सिक्सटीन डॉलर्स का पड़ जाएगा। मैंने आपको अपनी पिछली वीडियोस में भी बताया है कि मुझे मॉर्फे में किसी भी तरह का इंटरेस्ट नहीं रह गया है। I don't know, somehow मुझे मॉर्फे के ब्रशेज़ अच्छे लगते हैं और मेरे पास कुछ एक आई शेडो पैलेट्स भी हैं मॉर्फे के, पर आगे you know in future I don't see myself purchasing anything from Morphe as such, क्योंकि मुझे कुछ इंटरेस्टिंग ही नहीं लगता। वो इतना ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग ब्रांड हो गया है मेरे लिए, मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लगता है मॉर्फे से। और बात करूँ इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट की, तो ये प्रोडक्ट भी कुछ खास नहीं लगा मुझे। I understand कि आप इन पैलेट्स को आसानी से ऑन the go carry कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, पर समहाउ ऐसे शेड्स मेरे पास ऑलरेडी हैं तो मैं इन पैलेट्स को परचेज़ करने में क्यों इंटरेस्ट रखूं, तो इसीलिए मैं इस पूरे रिलीज़ में से एक भी पैलेट परचेज़ नहीं करने वाली हूँ।
तो अब हम बात करते हैं टू फेस्ड की। टू फेस्ड ने एक रेंज रिलीज़ किया है जो कि है hangover pillow balm lip treatment, hydrating lip balm infused with fruit oils and coconut water, leaves healthy looking sheen on lips. Twenty three dollars का आपको एक लिप बाम मिल जाएगा। इसमें आपको चार डिफरेंट वेरिएंट्स मिल जाएंगे। टू बी ऑनेस्ट मेरे पास बेसिक लिप बाम्स हैं और मेबलिन का लिप बाम है, वैसलीन है। मैं यूजुअली इन्हीं लिप बाम्स को यूज़ करती हूँ, इसलिए मैं इस रेंज में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। एक्चुअली इनके पिक्चर में इन्होंने पांच डिफरेंट शेड्स दिखा रखे हैं और ट्रेंड मूड पर समहाउ इन्होंने चार ही शेड्स मेंशन किए हैं। Overall you get the idea right कि पांच डिफरेंट शेड्स हैं इस रेंज में और इसमें आपको पिंक शेड, क्लियर शेड और ऑरेंज टेराकोटा और बेसिक क्रीम कलर का शेड मिल जाएगा। इनमें से किसी भी शेड में मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ और ये ग्लॉसी फिनिश के हैं तो I am not sure इनका लॉन्जेविटी कैसा रहेगा। ओवरऑल मैं इस रेंज में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। Last but not the least, अब मैं अपने एक और फेवरेट मेकअप ब्रांड के बारे में बात करने वाली हूँ जो कि है हुडा ब्यूटी। तो हुडा ब्यूटी ने रिलीज़ कर दिया है ये कलेक्शन। ये है the new Glowish collection, includes Glowish multi dew vegan skin tint foundation thirty seven dollars, Glowish soft radiance bronzing powder thirty one dollars, Glowish air brush finish skin tint brush thirty one dollars, Glowish all over bronze brush twenty seven dollars. I know summer season आ गया है और आपको लाइट वेट फाउंडेशन ट्राई करना चाहिए अगर आपको बाहर जाना है और आप बिल्कुल भी अपने फेस को किक्ड अप नहीं करना चाहते हैं और हैवी फाउंडेशन यूज़ नहीं करना चाहते हैं। इसलिए काफ़ी ब्रांड्स जो हैं वो स्किन टिंट्स रिलीज़ कर रहे हैं, पर समहाउ मुझे स्किन टिंट्स बिल्कुल भी पसंद नहीं है। I am not at all attracted towards the idea of having a skin tint and using it, तो इसीलिए मैं इस रिलीज़ में से जो स्किन टिंट है उसमें इंटरेस्टेड नहीं हूँ। अब हम बात करते हैं ग्लोविश ब्रोंज़र की। तो मेरे पास काफ़ी ब्रोंज़र्स हैं, कॉन्टोर पाउडर्स हैं, तो वो प्रोडक्ट्स मैं यूज़ करती हूँ। अभी उनको ही ख़त्म नहीं किया है तो मैं इसे क्या परचेज़ करूँ। प्लस ऑफकोर्स ये शेड रेंज जो है it's good, it's not that bad, ठीक है ये शेड रेंज। और may be deeper skin tones के लिए और एक दो शेड्स रिलीज़ करना चाहिए इनको। अभी नहीं तो maybe later on they should add some more shades for deeper skin tones is what I feel. पर फिर भी मैं फ़िलहाल इस पूरे कलेक्शन में इंटरेस्टेड ही नहीं हूँ क्योंकि मेरा भी मन नहीं है एक नया ब्रॉन्ज़र ट्राई करने का और ना ही स्किन टिंट ट्राई करने का, और ब्रशेस जो हैं वो मेरे पास ऑलरेडी हैं। So overall I don't see myself purchasing anything from this release. तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें। अगर आप किसी भी तरह का फीडबैक देना चाहते हैं मुझे तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर से बताइएगा। इसी के साथ मैं इस वीडियो को ख़त्म करती हूँ और आशा करती हूँ कि आप सब अपना ध्यान रखेंगे। मैं जल्दी मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में। Take care, bye bye.